अस्सलाम वालेकुम। आज जो पोएम हम पढ़ने वाले हैं वो है The Rime of the Ancient Mariner by S T Coleridge. काफ़ी फेमस पोएम है और काफ़ी लेंथी पोएम है। सेवन पार्ट्स में ये पोएम डिवाइडेड है, लेकिन आपने घबराना नहीं है। बहुत ही आसान सी स्टोरी बनाकर मैं आपको इस पूरी पोएम को एक्सप्लेन करूँगी, लेकिन सिर्फ स्टोरी नहीं सुनाऊँगी आपको, जितना भी टेक्स्ट है इस पूरी पोएम का उसको मैं सिंपल इंग्लिश के थ्रू एक्सप्लेन करूँगी। प्लस जो इंपॉर्टेंट लाइंस, इंपॉर्टेंट स्टैंजास हैं हर पार्ट में से उनको मैं मेंशन कर दूँगी ताकि आप इजीली अपने आंसर्स में उन लाइंस को, उन स्टैंजास को कोट कर सकें और आपके टीचर को भी आइडिया हो कि आप सिर्फ यूट्यूब से कोई स्टोरी सुनकर पेपर देने के लिए नहीं आए। अब पोएम को स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पे आपको छोटी सी एग्जांपल दे देती हूँ कि किस तरह से हम पूरी पोएम को कवर करेंगे। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड पे नज़र आ रहे हैं stanza one and two of the poem जो पोइट्री की फॉर्म है, और उसको मैंने फिर सिंपल इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया है, साथ टाइटल भी दे दिया। लाइक इन फर्स्ट टू स्टेंजास का मैंने टाइटल दिया है द अनएक्सपेक्टेड इनकाउंटर। अब मैं फर्स्ट टू स्टेंजास को रीड करती हूँ और आप आइडिया लगाइएगा कि आपको कुछ समझ आती है या नहीं। It is an ancient mariner, and he stopped one of three. By thy long grey beard and glittering eye, now wherefore stoppest thou me? The bridegroom's doors are opened wide, and I am next of kin. The guests are met, the feast is set. Mayest hear the merry din. अब हम ज़रा सिंपल इंग्लिश वाला पैराग्राफ पढ़ के देखते हैं। इसको मैं सिर्फ रीड करूँगी, आपको क्लैरिटी आ जाएगी कि इन टू स्टैंजास में क्या कहा गया है, ठीक है। An old sailor stops one of the three wedding guests. The wedding guest says, You have a long grey beard and shining eyes. Why are you stopping me? I am in a hurry to attend a wedding where I am a close relative. The guests are already there and the feast is ready. Can't you hear the celebration? अब इस पैराग्राफ को सुनने के बाद आपको आइडिया हो गया होगा कि स्टेंजा वन एंड टू में क्या कहा गया है। प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है? प्रॉब्लम यह है कि इस पोइट्री में कुछ ओल्ड इंग्लिश वर्ड्स यूज़ हुए हैं जो अब नहीं होते तो आपको समझना मुश्किल है। लाइक थाई का मतलब होता है योर और दाव का मतलब होता है यू। इसी तरह से स्टॉप का मतलब स्टॉप। इस तरह से कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं जिनके लिए आपको डिक्शनरी देखनी पड़ेगी। तो इसलिए मैं आपको इस पूरी पोएम को सिंपल इंग्लिश के थ्रू एक्सप्लेन करूँगी ताकि आपका टेक्स्ट भी कवर हो जाए, आपके लिए समझना भी आसान हो जाए और थर्डली आपकी जो वीडियो है, मेरी जो वीडियो है वो लेंथी ना हो, आप बोर ना हो जाए। तो अब हम इस पोएम को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बेसिकली ये काफ़ी लेंथी पोएम है, सेवन पार्ट्स में डिवाइडेड है। हर पार्ट को मैंने अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग एक टाइटल दे दिया है। लाइक फर्स्ट पार्ट को मैंने टाइटल दिया है the old sailor story. By the way ancient का मतलब होता है ओल्ड और मैरिनर का मतलब होता है a person who works on a ship और अ बोट। ठीक है, सिंपल वर्ड्स में हम बोलें तो सेलर। अब यहाँ पे जो ओल्ड सेलर है वो अपनी स्टोरी को सुनाना स्टार्ट करता है, इसलिए मैंने फर्स्ट पार्ट को टाइटल दिया है द ओल्ड सेलर स्टोरी।
अब हम अपने फर्स्ट पार्ट को स्टार्ट करते हैं, द ओल्ड सेलर स्टोरी। इसमें जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसको मैंने अभी आपके सामने रीड किया था, जहाँ पे हमारा ancient mariner three wedding guest में से एक Wedding Guest को रोकता है। तो वो Wedding Guest उससे कहता है कि तुम मुझे क्यों रोक रहे हो, अ, मैं बहुत जल्दी हूँ, मुझे शादी पे जाना है, जहाँ पे मैं एक क्लोज़ रिलेटिव हूँ, मेहमान आ चुके हैं, खाना तैयार हो चुका है, क्या आपको सेलिब्रेशन की आवाज़ नहीं आ रही? नेक्स्ट पैराग्राफ है द मैरिनर्स ग्रिप। अब यहाँ पे मैरिनर जो है वो मजबूती से उसके बाजू पकड़ते हैं Wedding Guest का, उसे कहते हैं listen I have a story, मेरे पास एक स्टोरी है, देयर वाज अ शिप। लेकिन जो Wedding Guest है उसको शादी पे जाना होता है, वो अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो मैरिनर की आंखें हैं वो बहुत शाइनिंग होती हैं, ऐसा लगता है जो मैरिनर है वो उसको हिप्नोटाइज कर देता है Wedding Guest को, और वो Wedding Guest उसकी स्टोरी सुनना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे तीन चार साल का बच्चा बड़े शौक से बड़े कीन वे में एक स्टोरी सुनते हैं ना, वैसे ही जो Wedding Guest है अब उसकी स्टोरी सुनना स्टार्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे जो मैरिनर है वो अपनी स्टोरी को स्टार्ट करता है, बताता है कि कैसे हैप्पीली उनका जो शिप था उसने सेल स्टार्ट की, उसने अपनी जर्नी स्टार्ट की, उन्होंने चर्च, हिल और लाइट हाउस को पास किया। And then the sun rose on our left and set on our right. Each day it rose higher and higher until it was directly overhead at noon. उसके बाद जो Wedding Guest है वो म्यूज़िक और ब्राइड से थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट होता है, लेकिन जो सेलर है वो अपनी स्टोरी को कंटिन्यू रखता है। सेलर बताता है कि a strong storm hit us और कैसे उस स्टॉर्म की वजह से they were forced to sail south. उनका जो शिप है वो साउथ डायरेक्शन में सेल करने लग जाता है और उसके बाद तेज़ हवा चल रही होती है, उनका जो शिप है वो तेज़ी से मूव कर रहा होता है। उनके शिप के इर्द गिर्द मिस्ट, स्नो एंड आइस, ठीक है, हर तरफ मिस्ट, स्नो एंड आइस होती है। And the ice creaked and groaned like a living thing. अब ये पूरा सिनेरियो था। उसके बाद जो ancient mariner है और जो उसके क्रू मेंबर्स हैं वो देखते हैं कि फॉग में से एक albatross आता हुआ उन्हें दिखाई देता है। albatross एक बहुत बड़ा बर्ड है और उस बर्ड को वो एक क्रिश्चियन सोल समझते हैं और उसको वेलकम करते हैं इन गॉड्स नेम, ठीक है, क्योंकि वो उनके लिए एक होप लेकर आते हैं। उस albatross के आने की वजह से वो जो आइस होती है वो ब्रेक कर जाती है, टूट जाती है और जो उनका शिप होता है वो स्मूथली सेल करने लगता है, अच्छी हवा चलने लग जाती है। अब लास्ट स्टैंजा में हम देखेंगे कि जो ancient mariner है अपनी स्टोरी सुनाते हुए थोड़ा सा सैड हो जाता है। तो Wedding Guest उसे कहते हैं कि मुझे तुम पे तरस आ रहा है कि तुम इतनी प्रॉब्लम्स को तुमने फेस किया, इतनी मुश्किलों से तुम निकले, लेकिन अब तुम सैड क्यों हो गए हो, तुम्हारे सैड होने की वजह क्या है? तो वो ancient mariner को बताता है कि वो जो रेगुलर विजिटर था, वो जो albatross था, उसको मैंने अपने क्रॉस बो से शूट कर दिया। अब इसकी कोई वजह नहीं है कि उसने उसको क्यों मारा albatross को। और यहीं पे जो पार्ट वन है वो हमारा एंड हो जाता है। अब हम पार्ट वन के इंपॉर्टेंट स्टेंजाज देख लेते हैं। ये फर्स्ट टू स्टेंजाज हैं और जो मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। इसके अलावा एक ये स्टेंजा है जहाँ पे albatross के अराइवल को दिखाया गया है कि कैसे वो उस फॉग के थ्रू आता है और वो जो क्रू मेंबर्स, वो जो ancient mariner है उसको क्रिश्चियन सोल समझते हैं और उसको गॉड नेम पर वेलकम करते हैं। इसके अलावा इस पार्ट वन का जो लास्ट स्टेंजा है जहाँ पे ये एंड होते हैं वो मैंने मेंशन कर दिया है कि जहाँ पे जो Wedding Guest है ancient mariner से पूछता है कि आप इतने सैड क्यों नज़र आ रहे हो।
तो वो ancient mariner उसको बताता है कि मैंने अपने क्रॉस बो से उस albatross को शूट कर दिया था। यहाँ पे मैं आपको पिक्चर भी दिखा देती हूँ। ये है ancient mariner और उसके एक हाथ में है albatross की डेड बॉडी और सेकंड हैंड में है उसके पास अपना क्रॉस बो जिससे उसने albatross को शूट किया था। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना पार्ट टू जिसको मैंने टाइटल दिया है the curse of the albatross and the guilt. First paragraph है guilt and blame. अब यहाँ पे बताया जाता है कि अच्छी हवा अभी तक चल रही थी लेकिन उनको फॉलो करने के लिए कोई बर्ड नहीं था, उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं था, उनके पास कोई एंटरटेनमेंट नहीं थी। और जो ancient mariner है वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है कि I had done a terrible thing और इसका जो हार्म है, इसका जो नुकसान है वो मेरे जो शिपमेट्स हैं उनको भी फेस करना पड़ेगा। एंड they all agreed कि मैंने एक ऐसे बर्ड को कत्ल किया जो एक अच्छी हवा लेकर आया था हमारे लिए। अब ये जो शिपमेट्स थे वो उसको कर्स करते हैं for killing the bird that brought the breeze, जो उनके लिए अच्छी हवा लेकर आया था, ठंडी हवा लेकर आया था। उसके बाद क्या होता है कि the beautiful sun rose and the weather became good. अब जब वेदर बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है तो वो जो शिपमेट्स हैं वो ancient mariner को कहते हैं कि तुमने उस बर्ड को मार के बहुत अच्छा किया क्योंकि वो बर्ड ही फॉग एंड मिस्ट को लेकर आया था। अब जब तुमने उस बर्ड को मार दिया तो मौसम कितना अच्छा हो गया, वेदर कितना अच्छा हो गया। लेकिन उन्हें इस चीज़ का आइडिया नहीं था कि अब एक सैड और होपलेस सिचुएशन क्रिएट होने वाले है। वो जो सूरज निकला है वो बहुत ज़्यादा आग बरसाएगा, ठीक है। अब सन इतनी तेज़ी से चमक रहा था कि they were stuck and motionless like a painted ship on a painted ocean. बहुत ही ब्यूटीफुल इमेज क्रिएट किया है पोइट ने यहाँ पर कि जैसे एक पेंटिंग होती है, पेंटिंग में एक पेंटेड ओशन हो, पेंटेड शिप हो, वो एक ही जगह पे होते हैं, मूव नहीं करते, मोशनलेस होते हैं, स्टक होते हैं। इसी तरह से अब उनका जो शिप था वो स्टक हो चुका था, मोशनलेस हो चुका था, हर तरफ पानी ही पानी था, लेकिन उनके पास पीने के लिए एक कतरा भी नहीं था। They were very thirsty. इसके बाद पोइट कुछ लाइंस में nature को डिस्क्राइब करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं guilt and isolation. कुछ लोगों को ड्रीम के थ्रू आइडिया हो चुका था कि एक स्पिरिट है जो उनको हॉन्ट कर रही है from the land of mist and snow. अब उनकी जो ज़ुबानें थी वो इतनी खुश्क हो चुकी थी कि दे कुडंट इवन स्पीक। अब जब वो इस isolation में होते हैं, इतना कुछ सफ़र कर रहे होते हैं, तो ये जो शिपमेट्स होते हैं ancient mariner को बहुत एवल लुक्स देते हैं, उसको कर्स करते हैं। जो और यंग जितने भी लोग थे वो सब उसको कर्स करते हैं कि उसने उस albatross को क्यों कत्ल किया था, क्यों शूट किया था। और जैसे जीसस क्राइस्ट के गले में एक क्रॉस साइन डाला गया था, इसी तरह से जो albatross की डेड बॉडी थी उसको हैंग किया गया इस ancient mariner के गर्दन में, ठीक है, as a symbol of guilt, ताकि उसको याद आए कि उसने कितना बड़ा गुनाह किया, उसको शर्मिंदगी होती रहे, वो इस चीज़ को ना भूले। अब हम पार्ट टू के इंपॉर्टेंट स्टेंजास को देख लेते हैं। यहाँ पे टू स्टेंजास आपको नज़र आ रहे होंगे। ग्रीन कलर में जो मैंने हाईलाइट किया हुआ है ये लाइंस हैं क्रू मेंबर्स की।
जो फर्स्ट स्टैंजा में आपको ग्रीन कलर में लाइन नज़र आ रही है, यहाँ पे क्रू मेंबर्स कहते हैं I had killed the bird that made the breeze to blow. यहाँ पे वो ancient mariner को ब्लेम करते हैं कि तुमने उस बर्ड को मार दिया that made the breeze to blow, जो हमारे लिए हवा लेकर आया था। और सेकंड स्टैंजा में आप देखते हैं कि क्रू मेंबर्स उसको कहते हैं I had killed the bird that brought the fog and mist. यहाँ पे वो क्रू मेंबर्स ancient mariner को कहते हैं कि तुमने बिल्कुल अच्छा किया कि तुम तुमने उस बर्ड को मार दिया that brought the fog and mist, जो फॉग और मिस्ट लेकर आया था। तो अब यहाँ पे आप इन क्रू मेंबर्स का फिकल माइंडेड बिहेवियर देख सकते हैं कि कैसे जब उनके फेवर में सिचुएशन थी तो उन्होंने उस ancient mariner को अप्रिशिएट किया कि तुमने बिल्कुल ठीक किया, और जब उनके फेवर में सिचुएशन नहीं रही तो फिर उन्होंने उस ancient mariner को ब्लेम किया और कैसे उसको कर्स किया। अब नेक्स्ट स्टैंजा में उनकी सफरिंग को दिखाया गया कि वो कितना सफ़र कर रहे थे albatross के मरने के बाद, as idle as a painted ship upon a painted ocean. इसी तरह से फोर्थ स्टैंजा में बताया गया कि कैसे हर तरफ पानी ही पानी था लेकिन उनके पास पीने के लिए कुछ भी नहीं था। और फिफ्थ स्टैंजा जो है उसमें बताया गया कि वो जो स्पिरिट थी वो कैसे उनको प्ले कर रही थी from the land of mist and snow. और ये जो सिक्स स्टैंजा है ये पार्ट टू का लास्ट स्टैंजा है जहाँ पे बताया गया है कि वो जो albatross की डेड बॉडी थी उसको कैसे उस ancient mariner की गर्दन में हैंग कर दिया गया था। और यहीं पे जो पार्ट टू है हमारा एंड हो जाता। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना पार्ट थ्री द स्पेक्टर शिप। इस पूरे पार्ट में हम एक बहुत ही मिस्टीरियस सा शिप देखेंगे। फर्स्ट टाइटल है एक्सट्रीम थर्स्ट एंड होप। अब जब यहाँ पे वो एक्सट्रीम थर्स्ट को फेस कर रहे होते हैं तो ancient mariner की नज़र पड़ती है आसमान पे, उसको एक चीज़ नज़र आती है। फर्स्टली वो एक स्मॉल डॉट होता है, then a mist and finally it took shape. वो एक शेप एक्वायर कर लेते हैं। जब वो चीज़ करीब आती है तो प्यास की वजह से उनसे ना कुछ बोला जा रहा था ना उनकी कोई आवाज़ निकलती है। तो ancient mariner क्या करता है, अपनी जो आर्म है उसको बाइट करता है, ब्लड को सक करता है और उसके बाद वो ज़ोर से चिल्लाता है आई सॉ अ सेल। तो वो जो शिपमेट्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि अब फाइनली उनको कोई होप नज़र आई थी। लेकिन ये एक बहुत ही मिस्टीरियस शिप था क्योंकि ना तो हवा चल रही थी ना कोई टाइड थी, लेकिन वो जो शिप था वो सेल कर रहा था। उनके लिए बहुत ये हैरत की बात थी। अब ये जो शिप था उसने उनका जो व्यू था सन की तरफ वो ब्लॉक कर दिया। उसके जो सेल्स थे वो ऐसे लग रहे थे जैसे स्पाइडर वेब्स हों। अब मैरिनर कहता है I wondered if that ship was death and if the woman on board was life in death. अब लाइफ इन डेथ की थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन बताई गई है। She was pale and beautiful with yellow hair and red lips. अब वो दोनों जो डेथ और लाइफ इन डेथ है वो दोनों आपस में गेम खेल रहे थे और जो लाइफ इन डेथ है वो गेम जीत जाती है। उसके बाद क्या होता है, वो जो स्ट्रेंज शिप था वो वहाँ से गायब हो जाता है। मैरिनर और उसके जो शिपमेट्स हैं काफ़ी खौफज़दा होते हैं कि उनके साथ क्या होने वाला है। उसके बाद क्या होता है कि चांद निकलता है और एक एक करके वो जो शिपमेट्स हैं वो गिरते जाते हैं और मरते जाते हैं। लेकिन मरने से पहले वो सब मैरिनर को कर्स करते हुए जाते हैं। Their souls flew away and he was left alone haunted by the memory of his crossbow. अब उन सब की रूह उनकी बॉडी से निकल जाती है and the mariner was left alone by the memory of his crossbow.
वो क्रॉसबो जिससे उसने albatross को शूट किया था। अब यहाँ पे हुआ क्या था कि लाइफ एंड डेथ ने जीत लिया था मैरिनर को और डेथ ने जीता था क्रू मेंबर्स को। तो क्रू मेंबर्स की डेथ होगी और लाइफ एंड डेथ मतलब मैरिनर अब ज़िंदा तो रहेगा लेकिन उसकी जो ज़िंदगी होगी वो मौत से कम नहीं होगी, मतलब पूरी लाइफ उसको इस guilt में रहना कि उसने albatross को शूट किया था जिसका कोई कसूर नहीं था और उसी की वजह से उसके जो क्रू मेंबर्स हैं उनकी डेथ हुई और उनकी जो डेड बॉडीज़ है उसके सामने उसी शिप में होंगी। उसका जो पूरा एटमॉस्फेयर होगा वो बहुत ही डार्क होगा, उसको पूरी लाइफ ऐसे guilt में रहना होगा, बहुत ही मिजरेबल कंडीशन में। अब हम पार्ट थ्री के इंपॉर्टेंट स्टेंजास देख लेते हैं। इन टू स्टेंजास में दिखाया गया मैरिनर और उसके जो क्रू मेंबर्स हैं वो काफ़ी प्यासे थे और थक चुके थे, उनकी जो एक फिजिकल कंडीशन थी, मिजरेबल कंडीशन, वो दिखाई गई। नेक्स्ट इन टू स्टेंजास में death and life and death के बारे में बताया गया जो उस मिस्टीरियस शिप पे सेल करते हुए उनके पास आए थे। नेक्स्ट ये लास्ट टू स्टेंजास है, यहाँ पे उनकी डेथ के बारे में बताया गया। फोर टाइम्स फिफ्टी लिविंग मैन मतलब टू हंड्रेड क्रू मेंबर्स थे उस शिप पे जो एक एक करके बगैर किसी आवाज़ के गिरते गए और मरते गए और जाते जाते वो मैरिनर को कर्स करते गए और उनकी जो सोल निकल रही थी उसकी आवाज़ ऐसी थी जैसे उसकी क्रॉसबो की आवाज़, मतलब विज साउंड था, जो बजिंग साउंड था वो वैसी सेम थी जैसे उसकी क्रॉसबो का साउंड था जिससे उसने albatross को शूट किया था। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना पार्ट फोर जिसको मैंने टाइटल दिया है डेथ एंड albatross. यहाँ पे Wedding Guest जो है उसको डर लगने लग जाता है मैरिनर से और उसे कहते हैं I am afraid of you, old sailor. Your skinny hand and glittering eye frighten me. You are so tall, thin and brown like the beach sand. वो उसे डरते हैं तो लेकिन मैरिनर उसे कहते हैं कि तुम डरो मत Wedding Guest, I didn't die, मैं नहीं मरा था। उस वास्ट सी पे मैं अकेला था और किसी भी सेंट ने मेरी सफरिंग सोल पे तरस नहीं खाया। और जितने भी खूबसूरत मर्द थे मेरे इर्द गिर्द वो सब मर चुके थे और जितने भी थाउजेंड्स ऑफ स्लाइमी क्रीचर्स थे वो ज़िंदा रहे और मैं भी उनके साथ वहाँ ज़िंदा रहा। अब नेक्स्ट है the horrors of death and the curse. अब जो मैरिनर था वो उस शिप पे अकेला था और उसके इर्द गिर्द डेड बॉडीज़ थी और वो चाह कर भी कोई दुआ नहीं कर सका। मैरिनर कहता है कि एक ऑर्फन की तरफ से, एक यतीम की तरफ से जो कर्स होता है वो किसी एंजल को हेवन से हेल की तरफ लेके जा सकता है, लेकिन इससे भी ज़्यादा बुरा कर्स वो होता है जो एक डेड मैन की आंख में होता है। And I saw that curse for seven days and nights, और सात दिन और सात रातों तक मैंने ये कर्स देखा। येट I couldn't die, लेकिन फिर भी मैं मरा नहीं। नेक्स्ट है नेचर्स ब्यूटी एंड redemption. अब यहाँ पे nature को बहुत ज़्यादा एडमायर किया गया, मून, स्टार्स और सी की एक बहुत ब्यूटीफुल पिक्चर क्रिएट की गई यहाँ पर। अब मैरिनर को इस शिप के शेडो से बाहर कुछ वाटर स्नेक्स नज़र आते हैं और उनकी ब्यूटी मैरिनर को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है, ठीक है। और वो उनसे कहता है O happy living things, no words can describe their beauty, मतलब कोई भी वर्ड्स उनकी ब्यूटी को डिस्क्राइब नहीं कर सकते। My heart overflowed with love and I bless them unaware. अब वो जो मैरिनर का दिल था वो प्यार से भर जाता है उन स्नेक्स के लिए और उनको ब्लेस कर देता है, ठीक है, उसे पता भी नहीं चलता। मैरिनर की इन स्नेक्स के लिए जो प्यार था, जो ब्लेसिंग्स उसने भेजी, उस वजह से क्या हुआ कि गॉड ने, उसके जो गार्डियन एंजल था उसने उस पर तरस खाया और वो जो albatross की डेड बॉडी थी उसकी गर्दन में हैंग हुई थी वो वहाँ से नीचे गिरती है और समंदर में जाके डूब जाती है लाइक लेड। देख सकते हैं कि albatross को जब उसने शूट किया उसकी वजह से उसे क्या कुछ फेस करना पड़ा, और फिर जब उसने इन वाटर स्नेक्स को ब्लेसिंग्स भेजी उसकी वजह से उसके साथ, अ, क्या सिंपैथी दिखाई गई। अब यहीं पे हमारा जो पार्ट फोर है वो एंड हो जाता है। अब हम पार्ट फोर के इंपॉर्टेंट स्टेंजास देख लेते हैं। अगर इन टू स्टेंजास की बात करें तो ये सेम वही है जहाँ पे जो Wedding Guest है उसको डर लगने लग जाता है मैरिनर से, और मैरिनर उसको बताता है कि तुम टेंशन ना लो, डरो मत, मैं वहाँ पे नहीं मरा था, किसी भी सेंट ने मेरी जो पेनफुल सोल थी उस पर तरस नहीं खाया था। नेक्स्ट इस स्टेंजा की बात करें तो इस स्टेंजा में वही बात बताई गई है कि ऑर्फन के कर्ज से ज़्यादा बुरा कर्स होता है डेड मैन की आंख में कर्स, और वो कर्स उसने seven days and seven nights तक देखा था। और ये इस पार्ट फोर के लास्ट टू स्टेंजास है जहाँ पे, अ, स्नेक्स की ब्यूटी को एडमायर किया गया है और जो मैरिनर है वो उनको ब्लेसिंग्स भेजता है, और उसके रिजल्ट में क्या होता है कि जो albatross की डेड बॉडी होती है उसके गले में, अ, हैंग की होती है वो वहाँ से नीचे गिरती है और समंदर में जाकर डूब जाती है लाइक लेड। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना पार्ट फाइव, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस पार्ट फाइव को मैंने टाइटल दिया है the redemption of ancient mariner. इस पार्ट में हम देखते हैं कि ancient mariner इतनी तकलीफ बर्दाश्त करने के बाद यहाँ पे फाइनली उसको नींद का तोहफा दिया जाता है। Ancient Mariner को नींद आ जाती है और ख्वाब देखते हैं कि the buckets were filled with dew, और जब वो उठता है तो उसको पता चलता है कि यहाँ पे बारिश हुई थी। और then he says I moved but I couldn't feel my limbs, मुझे अपने लिम्स फील नहीं हो रहे थे, ऐसा इतना लाइट मैं अपने आप को फील कर रहा था जैसे कि मैं नींद में मर चुका हूँ और एक ब्लेस्ड गोस्ट बन चुका हूँ। नेक्स्ट कुछ डिस्क्रिप्शन है विंड, सेल्स और रेन की। उसके बाद हम देखते हैं कि वो जो डेड, अ, बॉडीज़ थी उन क्रू मेंबर्स की वो अचानक से खड़ी हो जाती हैं and without moving their eyes वो अपना काम करना स्टार्ट कर देती हैं। हेल्म्समैन कहते हैं a person who steers, uh, a ship और अ बोट, ठीक है। अब हेल्म्समैन उस शिप को चलाना स्टार्ट करता है and the ship moved without a breeze, मतलब वहाँ पे कोई हवा नहीं थी but the ship was still moving. अब मैरिनर कहते हैं कि वो इस तरह से काम कर रहे थे, मतलब बिल्कुल स्टिल होकर लाइफलेस टूल्स लग रहे थे और ऐसा लग रहा था ये एक गास्टली क्रू है। गास्टली मतलब बहुत ही फ्राइटनिंग, बहुत ही, अ, खौफनाक किस्म का एक क्रू लग रहा था।
मैरिनर बताता है कि वो कुछ स्वीट साउंड सुनता है डेड बॉडी से, उसके बाद वो कभी स्काईलार्क को सिंग करते हुए सुनता है, उसके बाद कभी वो।
जितने भी बर्ड्स थे वहाँ पर उन सब की उसे स्वीट साउंड सुनाई देती हैं। अब सब कुछ स्मूथली जा रहा था, जो शिप था वो स्मूथली, अ, सेल कर रहा था, लेकिन अचानक से क्या होता है कि एक अनईजी मोशन आ जाता है और जो शिप था वो बैक एंड फोर्थ मूव करने लग जाता है। अब जैसे एक घोड़े की लगाम छोड़ दी जाए तो वो जैसे सडनली जंप करता है, इसी तरह से वो जो शिप था उसने एक सडन जंप किया, उसकी वजह से जो मैरिनर का जो ब्लड था वो सारा
हेड की तरफ चला गया और वो गिर कर बेहोश हो गया, ठीक है, अनकॉन्शियस हो गया। तो उस टाइम पे वो दो आवाज़ें सुनते हैं हवा में। एक आवाज़ कहती है, is this the man who killed the albatross with his cruel bow? क्या ये वही आदमी है जिसने albatross को अपनी क्रूअल बो से कत्ल किया था? और इसके बाद वो सुनता है कि वो जो स्पिरिट जो अकेले उस land of mist and snow पे रहती है, वो उस albatross को, उस बर्ड को बहुत प्यार करती थी, बहुत पसंद करती थी और वो जो बर्ड था वो मैरिनर से बहुत प्यार करता था। और मैरिनर ने क्या किया, मैरिनर ने उस बर्ड को शूट कर दिया। अब ये वही स्पिरिट है जो उस मैरिनर को, उसके जो क्रू मेंबर्स हैं उन सबको पनिश कर रही है, ठीक है। अब ये जो दूसरी वॉइस है ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थी और वो कहती है कि इस आदमी ने पेनल्टी पे कर दी है, इसने तौबा किया है, इसने रिपेंटेंस शो की है, कुछ पनिशमेंट गुजारी है और इसको आगे भी कुछ पनिशमेंट गुजारनी होगी, पेनल्टी पे करनी पड़ेगी, ठीक है। वो इसी तरह से रिपेंटेंस करता रहेगा। और इसी के साथ हमारा जो पार्ट फाइव है वो एंड हो जाता है। अब ये इंपॉर्टेंट स्टैंजास देख लें, सेम वही बातें हैं, बस ये पोइट्री के फॉर्म में है और वहाँ पे मैंने आपको सिंपल इंग्लिश के थ्रू एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना पार्ट सिक्स। अब इस पार्ट सिक्स को मैंने टाइटल दिया है होम कमिंग एंड हर्मिट। इस पार्ट सिक्स और सेवन को हम जल्दी से अब कवर करेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंथी होती जा रही है, लेकिन हर पार्ट पे एक सेपरेट डिटेल्ड वीडियो भी मैं अपने चैनल पे अपलोड करूँगी, तो जो लोग डिटेल में वीडियो देखना चाहें तो वो देख सकते हैं। खैर, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि जो शिप है वो काफ़ी फास्टली मूव करने लग जाता है। तो फर्स्ट वॉइस कहती है कि ओशन को क्या हो गया, ये शिप इतनी तेज़ी से क्यों मूव कर रहा है? तो सेकंड वॉइस कहती है जो ओशन है वो अभी काम है, वो मून की तरफ देख रहा है फॉर गाइडेंस, ठीक है, मून की तरफ से कोई गाइडेंस मिलेगी तो वो कुछ करेगा। उसके बाद हम देखते हैं कि जितने भी डेड मैन थे वो खड़े हो जाते हैं और अपनी आइज़ को फिक्स करके वो मैरिनर की तरफ देखते रहते हैं, उसको कर्स करते हैं। और जो मैरिनर होते हैं he couldn't look away from their eyes, ना ही वो कोई दुआ कर सकता है। और इसके बाद ये जो स्पेल होता है वो टूट जाता है और एक ग्रीन ओशन उसके पीछे स्ट्रेच होता हुआ उसे दिखाई देता है, लेकिन वो मुड़ कर नहीं देखता, सिर्फ और सिर्फ डर की वजह से। देखते हैं कि एक जेंटल ब्रीज चलती है उस मैरिनर के ऊपर और वो वापस उसी जगह पे पहुंच जाता है जहां से ये जर्नी स्टार्ट हुई थी। और वो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि क्या ये वही चर्च है, वो हिल है, वही लाइट हाउस है, क्या ये मेरी अपनी कंट्री है। उसके बाद जब वो हार्बर एंट्रेंस देखते हैं तो वो दुआ करता है, God let me wake up और स्लीप फॉरएवर, या तो मुझे जगा दे या फिर हमेशा के लिए सुला दे। नेक्स्ट मैरिनर देखता है कि जितनी भी डेड बॉडीज़ थी, मतलब हर डेड बॉडी के ऊपर एक एंजल था। इस एंजल के लिए वर्ड यूज़ हुआ है पोएम में सेरफ मैन, ठीक है। वो हर एंजल को देखता है डेड बॉडी के ऊपर और वो जो एंजल्स थे वो अपने हैंड्स को ऐसे वेव कर रहे थे साइलेंस में। अब उनके अंदर से एक बहुत ही खूबसूरत सी लाइट निकल रही थी और, और इन एंजल्स की जो साइलेंस थी वो मैरिनर को म्यूज़िक की तरह फील हो रही थी। नेक्स्ट मैरिनर को एक बोट अपने करीब आते हुए दिखाई देती है जिसमें पायलट और उसका बेटा होता है और वो खुश होता है कि इस जॉयफुल मोमेंट को इन डेड मैन की जो प्रेजेंस है वो भी स्पॉइल नहीं कर सकती। उसको एक तीसरा बंदा नज़र आता है और उसकी आवाज़ सुन के वो खुश होता है क्योंकि ये था गुड हर्मिट। अब ये जो हर्मिट है ये एक रिलीजियस पर्सन है, एक सेंट है और वो ऊंचा ऊंचा गा रहा था होली हिम्स। हिम्स कहते हैं रिलीजियस सॉन्ग्स को, वो सॉन्ग्स जो इस हर्मिट ने उस जंगल में लिखे थे, अब उनको वो ऊंचा ऊंचा गा रहा था। अब जो मैरिनर है वो खुश हो जाता है कि वो जो हर्मिट है वो उसके गुनाहों को माफ़ कर देगा और albatross को कत्ल करने का जो एक guilt है उसके ऊपर वो उसको भी धो देगा। अब पार्ट सिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट स्टेंजास को एक दफ़ा आप देख लें, सेम पॉइंट्स हैं बस पोइट्री की फॉर्म में। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना पार्ट सेवन जिसमें हमें फाइनल लेसन मिलेगा। इस पार्ट के स्टार्ट में हर्मिट से रिलेटेड कुछ लाइंस बताई गई हैं कि वो किस टाइप की पर्सनैलिटी थी उसकी और वो कैसे प्रे करता था। नेक्स्ट मैरिनर उनको बातें करते हुए सुनता है कि वो ब्यूटीफुल लाइट्स कहाँ गई जो उनकी तरफ सिग्नल कर रही थी और जो पायलट था वो अब काफ़ी डर जाता है इस शिप को देख के, उसकी हालत को देख कर कि उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और वो डर जाता है। लेकिन जो हर्मिट है उसे कहता है don't worry keep going. Next हम देखते हैं शिप रेक। जब पायलट की बोट उस शिप के करीब आती है, it splits the बे और वो जो शिप है वो लेड की तरह डूब जाता है। और उसके बाद मैरिनर को नहीं पता चलता कि कैसे और कब, लेकिन वो पायलट की बोट में आ जाता है, ठीक है। But quickly like a dream I found myself in the pilot's boat. इसके बाद मैरिनर जब कुछ बोलता है तो वो पायलट बहुत डर जाता है और चीख मारता है और बेहोश हो जाता है। जो होली हर्मिट होता है वो वहीं पे बैठ के दुआ करने लग जाता है और जो मैरिनर है वो पायलट के बेटे से ओर्स को लेता है और कश्ती को चलाना स्टार्ट करता है। ओर्स कहते हैं वो पोल्स जिनके ऊपर ब्लेड्स लगे थे जो कश्ती को चलाने के लिए यूज़ होते हैं, उर्दू में शायद जिसे कहते हैं चप्पू, ठीक है। तो जो पायलट का बेटा है वो ज़ोर ज़ोर से हंसता है और कहते हैं okay the devil knows how to row. मतलब अब यहाँ पे नोटिस करें कि कैसे वो मैरिनर के लिए डेविल का वर्ड यूज़ कर रहा है कि अच्छा डेविल को पता है कि कश्ती कैसे चलाई जाती है। खैर अब वो वापस अपनी कंट्री में आ जाता है और जब वो बोट से उतरने लगते हैं तो वो हर्मिट के पास जाता है, उसे कहते हैं forgive me forgive me holy man I beg. तो वो उससे माफ़ी मांगने की कोशिश करता है तो हर्मिट उसे कहते हैं अच्छा जल्दी से बताओ कि तुम किस टाइप के बंदे हो। अब वो हर्मिट के सामने एक पेनफुल कन्फेशन करता है, पूरी स्टोरी सुनाता है कि कैसे उसने albatross को शूट किया था और अपना guilt कम करने की कोशिश करता है। और जैसे ही वो अपनी स्टोरी सुनाता है तो वो अपने आप को फ्री फील करता है, जैसे वो फ्री हो गया हो। लेकिन वो कहता है कि कभी कभार ये जो पेन है वो वापस आ जाता है और जब तक मैं अपनी ये स्केरी स्टोरी किसी को सुना ना दूँ तब तक मैं पेन में रहता हूँ और जो मेरा दिल है वो जलता रहता है। नेक्स्ट वो Wedding Guest को बताता है कि कैसे वो कितना अकेला था उस ओशन पे और उसको फील होता था कि जैसे गॉड उससे बहुत ज़्यादा दूर हो चुका हो। उसके बाद वो उसको बताता है कि इस वेडिंग फीस्ट से ज़्यादा इम्पोर्टेंट उसके लिए ये है कि वो चर्च में जाके प्रे करे। इसके बाद वो Wedding Guest को फेयरवेल कहता है और उससे कहता है कि आप अच्छे से तभी प्रे कर सकते हो जब आपके अंदर बहुत ज़्यादा प्यार हो तमाम लिविंग थिंग्स के लिए। मतलब जितनी भी लिविंग थिंग्स हैं, जितने भी लिविंग क्रीचर्स हैं, वो उनको गॉड ने बनाया जो हमसे प्यार करता है, चाहे वो बर्ड हो, एनिमल हो, बीस्ट हो, छोटी चीज़ें हों, बड़ी चीज़ें हों, लेकिन उनसे प्यार करना मस्ट है, तभी जो हमारी प्रेयर है वो बेस्ट हो सकती है। इसके बाद जो मेरिनर है वो वहाँ से चला जाता है, लेकिन Wedding Guest जो शादी अटेंड करने के लिए आया होता है वो शादी को अटेंड किए बगैर वहीं से वापस चला जाता है अपने घर। और नेक्स्ट मॉर्निंग जब वो उठता है तो वो काफ़ी सैड होता है, लेकिन एक वाइज मैन बन चुका होता है, काफ़ी समझदार, काफ़ी अक्लमंद, जिसके पास एक्सपीरियंस आ चुका हो, नॉलेज आ चुका हो, अच्छी जजमेंट आ चुकी हो। अब ये जो लास्ट लाइंस हैं इस पोएम की, ये एम्फसाइज करती हैं लव और कंपैशन को in prayer, relationships, nature and humanity. जो मेरिनर है वो रिप्रेजेंट करता है विजडम और एक्सपीरियंस को, और जो Wedding Guest है वो सिंबलाइज करता है इनोसेंस को और ट्रांसफॉर्मेशन को। इनोसेंट था और अब कैसे वो इस स्टोरी को सुनने के बाद ट्रांसफॉर्म हो गया, कैसे एक वाइजर मैन बन चुका है। इन शॉर्ट पोइट ने इस पूरी पोएम में लव और कंपैशन का मैसेज दिया कि ये हमारे अंदर मस्ट होना चाहिए। जैसे कि आपने इस पोएम में देखा कि जब मेरिनर ने उस albatross को शूट किया बगैर किसी वजह के, तो उसको क्या कुछ फेस करना पड़ा, और उसके बाद जब उन स्नेक्स की ब्यूटी को उसने एडमायर किया, उनको ब्लेसिंग्स भेजी, तो उसके रिज़ल्ट में कैसे उसके साथ हमदर्दी की गई, ठीक है, उस पर तरस खाया गया। अब एक और बहुत गहरी बात है यहाँ पर कि जब इंसान किसी ऐसे सिंफुल एक्सपीरियंस से गुजरता है, जब वो कोई गलत काम करता है, तो उसका जो guilt है, उसका जो ज़मीर है, वो उसको सुकून से नहीं रहने देता, मतलब सुकून से ना उसे नींद आती है, ना वो कुछ और कर सकता है। और जब वो तौबा करता है, रिपेंट करता है, एक चेंज पर्सन बन जाता है, तो वो उन लोगों से ज़्यादा बेहतर इंसान बन जाता है जिन्होंने जो इस एक्सपीरियंस से गुजरे ही नहीं होते, जिन्होंने इस सिंफुल एक्सपीरियंस को फेस ही नहीं किया होता। तो इसी बात पे मुझे एक शेर याद आ गया, बहका तो बहुत बहका, संभला तो वली ठहरा, इस खाक के पुतले का हर रंग निराला है। अब मुझे नहीं पता कि आप इन बातों की गहराई को समझ सक रहे हैं कि नहीं। अगर समझते हैं तो फिर आपको ये पोएम बहुत अच्छी तरह से समझ आ चुकी होगी। और अब हम इस लास्ट पार्ट के इम्पोर्टेंट स्टेंजास को देख लेते हैं और इसी के साथ हम अपनी वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।